Namaste Dosto, स्वागत है आपका एक और शानदार वीडियो में। दोस्तों, आप लोगों के डिमांड पे हम एक बार फिर से प्रवीण भाई को अपने शो पर लेके आए हैं। आपको अगर ध्यान हो तो पिछला वीडियो हम आम के पेड़ के नीचे हमने शूट किया था, जिसमें प्रवीण भाई ने अपना पूरा डिटेल से बताया था अपनी जर्नी के बारे में कि कैसे इन्होंने blogging की शुरुआत करी थी। और उस वीडियो में इन्होंने ये भी प्रॉमिस किया था कि एक अलग से वीडियो करेंगे डिस्कवर के ऊपर, google discover से कैसे traffic लाते हैं अपने blog पे, और थोड़ा मोटा traffic नहीं, बारह बारह मिलियन का traffic लाते हैं और सैकड़ों डॉलर्स, लाइक दिन के मतलब डेढ़ सौ से लेकर ढाई सौ डॉलर ये डेली कमाते हैं अपने blog से। तो आज इस वीडियो में पूरा खुलासा करने वाले हैं कि कैसे google discover से पूरा traffic लेके आते हैं। तो स्वागत है प्रवीण भाई एक बार फिर से।
Thank you so much फिर से बुलाने के लिए।
तो भाई प्रवीण भाई को थोड़ा बुलाने में खर्चा वर्चा किया गया, लिफाफा में पैसा भर के दिया गया तो आए हैं। तो प्रवीण भाई देखिए, डिमांड तो है इस वीडियो के कि भाई प्रवीण भाई को एक बार फिर से लाओ। इतने सारे कमेंट्स आप लोगों ने किए, चलिए उसके लिए thank you कि आपने बहुत ज्यादा प्यार दिया। तो एक बार मैं चाहूंगा कि दर्शकों को एक बार दिखाया जाए कि इस समय क्या traffic आ रहा है।
हम्म यस, एनालिटिक्स हम खोलते हैं फिर।
रिकॉर्डिंग ऑन है ना?
हाँ, रिकॉर्डिंग ऑन है
तो गूगल एनालिटिक्स ओपन हो रहा है गाइस, और हम चाहते हैं कि एक बार शुरुआत मोटिवेशन से की जाए, फिर हम सीखेंगे कि ये चीजें कैसे करते हैं। अरे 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 गाइस, मैं देख सकता हूँ लास्ट फाइव मिनट्स में पंद्रह सौ तिरासी, लाइक one thousand five hundred eighty three लोग इनके साइट पे अभी मौजूद हैं, और इसमें से ज़्यादातर जो traffic है इंडिया से है।
जी।
traffic सोर्स देख लें,
हाँ हाँ, traffic सोर्स देख लीजिए।
traffic सोर्स में ऑर्गेनिक ही दिखा रहा है, सारा गूगल से दिखा रहा है, ऐसा नहीं कि किसी व्हाट्सएप ग्रुप से और टेलीग्राम ग्रुप से traffic नहीं भेजा इन्होंने, ये पूरा गूगल से ही traffic आ रहा है।
नहीं नहीं नहीं,
तो एक बार आप अपने डिस्कवर का थोड़ा सा दिखाएंगे जर्नी, कैसा डिस्कवर से traffic कैसे आता है, लेकिन लोगों को थोड़ा भरोसा हो जाए कि सच में डिस्कवर से आता है।
हाँ, यस, हम
वैसे जिन्होंने आखिरी वीडियो जिन्होंने देखी है कमेंट में बताएं कि आपने लास्ट वीडियो देखा है।
यस यस,
अगर आपने नहीं देखा तो वीडियो जरूर देख लेना, क्योंकि बहुत ही इंस्पायरिंग जर्नी है प्रवीण भाई की।
ठीक है।
इसमें हम ज़्यादातर प्रैक्टिकल अप्रोच रखेंगे वीडियो को आगे बढ़ाने में। तो ये अपना डिस्कवर का ये दिखा रहे हैं,
देखिए डिस्कवर का लगभग यहाँ देखिए, ये डिस्कवर का खेल है ना।
लास्ट कितने महीने का है, लास्ट सिक्सटीन मंथ में बत्तीस मिलियन का traffic है डिस्कवर से,
हाँ हाँ, बत्तीस मिलियन का क्लिक है। हाँ,
और इंप्रेशंस कितने गए हैं, पाँच सौ तेईस मिलियन।
पाँच सौ तेईस मिलियन, ठीक है ना।
बाप रे बाप,
और हम कल की बात करें तो कल का शायद हम कल का भी दिखा देते हैं, एक सौ सैंतीस, एक लाख सैंतीस हज़ार, हाँ हाँ, क्लिक आए हैं डिस्कवर से।
एक लाख सैंतीस हजार एक दिन का, और सर्च से अलग आया होगा।
हाँ, वो अलग आया होगा। तो ये जैसे कि हम बात कर रहे हैं लास्ट ट्वेंटी एट डे का आपका लगभग होगा चार मिलियन।
लास्ट ट्वेंटी एट डेज का कितना है, साढ़े चार मिलियन एक महीने का traffic है भाई।
हाँ, एक महीने का traffic <laughs> यही बना तो तीन चार हज़ार डॉलर।
इस पे पैसा कितना बना होगा, बहुत चर्चे में है आप।
हिंदी साइड है और सीपीसी आरपीएम इसका बहुत कम मिलता है।
हाँ,
और इसी का आरपीएम अगर एक डॉलर लगभग तीन या चार डॉलर का ना तो मतलब पंद्रह बीस हज़ार डॉलर निकलते मंथली के।
पंद्रह बीस हजार। और यूजुअली कितना बनता है?
हाँ, यूजुअली लगभग तीन से चार हज़ार, हाँ, इतना हज़ार डॉलर बन जाता है।
तीन से चार हजार डॉलर। वैसे पिछला वीडियो जो आपके गांव वाले भी देखे होंगे, तो क्या गांव वाले कुछ कह रहे थे?
अरे बहुत प्रॉब्लम करिए भाई। गांव वाले एक्चुअली कहेंगे ही, काम है उनका कहना, अब कहाँ मान के वो तो लोग कहेंगे ही, लोगों का काम है कहना।
लोगों का काम है कहना, क्या बात है।
लेकिन
तो भाई ने दिखा दिया कि डिस्कवर से इनको इतना traffic आया है, ये जस्ट फॉर मोटिवेशन, और आपको थोड़ा इंसाइट मिले कि भाई इतने traffic आते भी हैं। और भाई का जो blog है, News Blog है, ऑलरेडी अगर आपने वीडियो देखा होगा आपको पता होगा, तो ये News Blog पे ये चीज़ें कर रहे हैं।
आप लोगों को मैं एक बार दिखा दूं कि डिस्कवर कहते किसको है। जिन जो एकदम न्यूबी है, जिनको नहीं पता कि डिस्कवर जिसके बारे में हम बात कर रहे हो, आपको पता होना चाहिए, तो मैं आपको दिखाना चाहूँगा। मेरा फ़ोन दे दीजिए जरा, लावा हो आईफोन 13 प्रो मैक्स नहीं 14 प्रो मैक्स, ठीक है। तो यहाँ पे मैं रिकॉर्डिंग ऑन कर लेता हूँ और गूगल ऐप में जाते हैं। जैसे देखो Google Discover जो होता है गूगल ऐप के अंदर आता है, तो गूगल ऐप में जो भी आपको कंटेंट दिखते हैं उसको बोलते हैं डिस्कवर। ये सारा जितना ये जैसे ये देखो ये आर्टिकल आ रहा है ना, ये R B I cancelled bank licence, यहाँ पे जो वेब स्टोरीज आ रही है, तो जो वेब स्टोरीज भी डिस्कवर में ही आती है, उसको भी डिस्कवर में ही काउंट किया जाता है। और साथ ही साथ आप देखोगे नीचे नीचे आप यूट्यूब वीडियो भी आ रहा है डिस्कवर में। तो ये जो भी कंटेंट आ रहे हैं, चाहे वो वेब स्टोरी हो, चाहे कोई वीडियो हो, चाहे कोई आर्टिकल हो, इस सारा डिस्कवर के थ्रू ही उनको Traffic जा रहा है। जैसे अगर यहाँ से मैं क्लिक करके उस आर्टिकल को रीड करूंगा तो उसको डिस्कवर के थ्रू Traffic मिला है। तो इस डिस्कवर फीड में आए कैसे, ये जो फीड है ये कैसे आए, ये काम करता है इंटरेस्ट बेस्ड। लाइक मेरा जिस तरह का इंटरेस्ट है मुझे उस तरह के ही आर्टिकल्स या फिर कंटेंट मुझे शो करेंगे यहाँ पे। तो अब जिसका मैं जो जो यूजर्स हैं, जो अलग अलग सबका फ़ोन है, सबका अलग अलग इंटरेस्ट है, तो सबके फीड में अलग अलग टाइप का कंटेंट जाएगा। तो उस फीड में हम कैसे जाएं, लाइक हमारा कंटेंट, हमारा आर्टिकल कैसे जाएगा, वो बताएंगे प्रवीण भाई। तो I hope कि आपको डिस्कवर क्लियर हो गया रहेगा। तो प्रवीण भाई अब शुरू करते हैं, रामबाण दीजिए कि कैसे भाई साहब ये चार मिलियन तो नहीं, चलिए एक ही एक ही मिलियन करवा दीजिए।
जी जी जी। जैसे कि आप बोले हैं डिस्कवर इंटरेस्ट बेस है है ना?
हाँ।
तो उसी प्रकार के ना जितने भी आर्टिकल आते हैं डिस्कवर में, वो सभी के अलग अलग मोबाइल में अलग अलग आर्टिकल दिखते हैं, है ना?
जी।
लेकिन यहाँ पे आप एक नोटिस किए होंगे कि सबके मोबाइल में एक ही वेबसाइट दिखता है, वो होता है रीच, है ना? उनका जो आर्टिकल का रीच होता है ना, वो रीच बहुत हाई हो जाता है, इसीलिए उनके सभी के मोबाइल में वो वो आर्टिकल दिखता ही दिखता है।
अच्छा।
तो उस पर आप अंदाज़ा लीजिए बहुत Traffic होता है, मतलब उसका रीच बहुत हार्ड होता है, मतलब इस पचास मिलियन साठ मिलियन उसका क्लिक इंप्रेशन होता है उस दिन का, और क्लिक तो अथा ही रहता है, है ना?
हम्म।
तो होता है रीच। तो सबसे पहले हम लोग अगर हमें हमें नया साइट है, आ, नया साइट है, हमें डिस्कवर में भेजना है, तो उसके लिए सबसे पहले Traffic सोर्स बनाना पड़ेगा। जैसे मैंने पिछले वीडियो में बताया था कि Traffic सोर्स होना ही चाहिए। तो Traffic सोर्स आप टेलीग्राम व्हाट्सएप ग्रुप से बना सकते हैं। तो कुछ चीज़ें हैं जैसे कि आप साइट ओपन कर लिए, साइट ओपन करने के बाद अब साइट को पूरा सेटअप कर दिया, सेटअप कर दिया ना, और आर्टिकल डाल रहे हैं। आर्टिकल डालने के बाद अब इंडेक्स नहीं हो रहा है, तब इंडेक्सिंग के यहाँ पे इशू हो जाता है कि आप इंडेक्स नहीं हो रहा है, अब आप आर्टिकल आज डाले हैं और दो दिन के बाद इंडेक्स हुआ तो वो तो डिस्कवर में जाएगा ही नहीं, वो तो सर्च में भी नहीं होगा, डिस्कवर दूर की बात है, वो तो सर्च रिजल्ट में भी नहीं दिखेगा।
डिस्कवर में वही जाएगा जो इंडेक्स हो रहा है।
हाँ, डिस्कवर में वही जाएगा। मान लीजिए आर्टिकल डाल दिए और तुरंत दो से तीन मिनट भी में इंडेक्स हो गया और उस पर थोड़ा सा Traffic आप भेज दिए तो आपको हंड्रेड परसेंट डिस्कवर में जाएगा।
एक्सटर्नल सोर्सेज से हमने Traffic भेजा उस आर्टिकल पे, तो वो डिस्कवर में चला जाएगा।
हाँ हाँ हाँ, डिस्कवर में चला जाएगा।
ये श्योर शॉर्ट चीज़ है, मतलब ये आपके लिए वर्क करता है।
ले हाँ, लेकिन इसमें भी एक हाँ, ये मेरे लिए वर्क, ये सभी के लिए वर्क करता है, है ना, सभी के लिए वर्क करता है। लेकिन इसमें भी है ना कि आपको कौन सा कीवर्ड डिस्कवर में जा रहा है, ये भी होता है। मान लीजिए ऐसा कीवर्ड्स आपने आर्टिकल डाल दिया जो डिस्कवर वेस्ट कोई इंटरेस्टिंग नहीं ले रहा है, तो काहे का डिस्कवर में भेजेगा गूगल, वो फीड रीच फीड फैच ही नहीं करेगा आपका, आपका जाएगा ही नहीं।
अच्छा, हम्म। एक और चीज़ मैं यहाँ पे कहना चाहूँगा गाइस कि डिस्कवर में आपने नोटिस किया होगा तो इमेज ही सबसे बड़ा दिखता है, टाइटल और इमेज दिखता है, है ना।
हाँ।
तो हमें इन दो चीज़ों से आ, उस उस कंटेंट को इतना इंटरेस्टिंग, इतना अपीलिंग बनाना है, एकदम क्लिकबेट नहीं कर देना है, इतना अपीलिंग बनाना है कि जिसके फीड में वो दिखे उस पर क्लिक कर दे। उसके इंटरेस्ट का तो उसमें जो भी फीड में आ रहा है उसके इंटरेस्ट का ही आ रहा है, बट उस इंटरेस्ट में कौन सा क्लिक करेगा, किस पे क्लिक करेगा, जिस पे एकदम हाई सीटीआर वाला थंबनेल लगा होगा, मतलब आपको जो फीचर इमेज यूज करना है बहुत तगड़ा उस पर ऐसा लगे कि देखते ही क्लिक करने का मन करे।
हाँ।
जैसे यूट्यूब में होता है कि टाइटल और थंबनेल मैटर करता है, वैसे ही डिस्कवर के लिए टाइटल थंबनेल मैटर करता है।
हाँ, और उसमें भी आप जो टाइटल थंबनेल बना रहे हैं, जो टाइटल लगा रहे हैं, कंटेंट के अंदर वो होना चाहिए।
हम्म, ओके,
जो टॉपिक आप डाले हैं टाइटल में, थंबनेल में, वो कंटेंट के अंदर नहीं होगा ना तो आपका डिस्कवर में तो जाएगा ही जाएगा, लेकिन आ, 10 से 15 मिनट में फिर डिस्कवर हट जाएगा।
अच्छा, कहने का मतलब स्पैम नहीं करना है वहाँ पे, आप अच्छे कंटेंट ही अपने ब्लॉग पे डालो और उसको प्रमोट करने की कोशिश करो थर्ड लाइक एक्सटर्नल सोर्सेज से।
हाँ। जी जी। जी जी जी।
एक और चीज़ यहाँ पे आपने देखा होगा जो डिस्कवर है सिर्फ मोबाइल फ़ोन के लिए ही है, मोबाइल फ़ोन पे ही ज़्यादा एक्सेस किया जा रहा है, तो मोबाइल फ्रेंडली होना चाहिए आपका आपका वेबसाइट, तो उस पर एएमपी लगा होना चाहिए।
जी जी जी।
एएमपी
हाँ, एमपी तो लगा ही होना चाहिए।
आपका साइट एएमपी एमपी वाला साइट होना चाहिए बिल्कुल।
हाँ, मेरा एमपी है पूरा। जी जी जी।
तो ये चीज़ आपको याद रखना है कि अगर आपके साइट पे एएमपी नहीं लगा है तो एएमपी लगाइए ताकि मोबाइल पे तेज़ी से खुले, और जो तेज़ी से खुलेगा डिस्कवर में ही उसके चांसेस ज़्यादा है जाने के।
ज़्यादा जाने से।
और दूसरा एक, जैसे मैंने बताया कि वेब स्टोरीज भी डिस्कवर में जाते हैं, लाइक डिस्कवर के थ्रू ही traffic आते हैं ज़्यादा, सर्च से बहुत कम आता है वेब स्टोरीज पे।
हाँ, वेब स्टोरीज का एक रोल है, अहम हिस्सा है। अगर वेब स्टोरी, जी जी, अगर वेब स्टोरी आप नहीं वर्क करें, डायरेक्ट डिस्कवर की बात करें तो आप शायद वहाँ पे नहीं कर पाए डिस्कवर, क्योंकि अगर डिस्कवर को खोलना है तो वेब स्टोरी सबसे आसान और सबसे सस्ता तरीका है।
डिस्कवर खोलने का जी, तो इस पॉइंट को भी नोट कर लीजिए, वेब स्टोरीज भी बनाना है ताकि आपका डिस्कवर में चांसेस बढ़ जाएं जाने के।
जी, वेब स्टोरी पे स्पैम नहीं करेंगे, अगर स्पैम नहीं करेंगे तो आपका साइट प्रॉपर हर महीने डिस्कवर में जाएंगे, कोई दिक्कत नहीं होगा। जहाँ स्पैम कर दिए, जहाँ वेब स्टोरी बंद हो गई आपकी, वहाँ आपकी साइट उठेगी नहीं फिर।
तो जैसे एक बार दिखा दीजिए, जैसे आपका बंद हुआ था एक बार।
जैसे कि यहाँ पे दोस्तों, यहाँ पे आपको मैं 12 मंथ का करता हूँ, यहाँ देखिए 12 मंथ के बाद यहाँ पे देखिए मेरे यहाँ से आ, मतलब 6 जून से और यहाँ तक मेरी आ, बंद रहा 24 जून, काम भी नहीं किया था।
नहीं, ये तो आपने काम भी नहीं किया था ना, आपने बताया था कि पापा का आपका तबीयत खराब था।
और हाँ हाँ, और यहाँ पे मैं ना क्या बोलते हैं, एक बार वेब स्टोरी आया था मार्केट में, तो वहाँ पे क्या कॉपी पेस्ट चल रहा था, बहुत ज़्यादा कॉपी पेस्ट चल रहा था, तो वहाँ पे हम लोग भी कॉपी पेस्ट ही कर रहे थे।
अच्छा,
यूएस माइक्रो नीच, यूएस जो भी वेब स्टोरी थी, हम लोग यूएस में ज़्यादा टारगेट कर रहे थे, ब्राज़ील टारगेट कर रहे थे, तो बहुत बढ़िया कमाई हो रहा था, है ना।
हम्म हम्म।
लेकिन बहुत ज़्यादा फैल गया, तो जिससे गूगल को अपडेट लाना पड़ा और सारे साइटों को पेनलाइज कर दिया। मेरा भी हुआ था।
गूगल का अपडेट आया था, हेल्पफुल कंटेंट अपडेट।
जी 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 जी।
हम्म।
और फिर डिस्कवर सभी का बंद कर दिया गया था, सभी का बंद कर दिया गया था, उसमें मेरा ही बंद था। लेकिन मेरी साइड है, मैंने फिर शुरुआती में बोला था कि मेरी साइड न्यूज़ टैब खुली हुई है, टॉप स्टोरीज खुला हुआ है, तो मेरा फिर से रिकवर कर लिया। जैसे हम लोगों ने अवेलेबल कंटेंट डाला तुरंत उठा लिया, फिर डिस्कवर खुल गया।
तो अब जैसे प्रवीण भाई आपने बोला कि आप लाइक अपने ऑडियंस को कैप्चर करते हो, तो कैसे कैप्चर करते हो, क्या टूल का यूज करते हो आपकी आपके पास इतनी ऑडियंस है?
ओके। सबसे पहले मेरे पास कुछ रिसोर्सेज नहीं था, है ना, तो मेरे पास टेलीग्राम और व्हाट्सअप ग्रुप का पता चला।
हम्म।
व्हाट्सअप ग्रुप का मुझे पता था, लेकिन ये नहीं पता था कि हमें व्हाट्सअप ग्रुप में लाएँ कैसे, यूजर्स को मतलब लाएँ कैसे। यही हालांकि हज़ार दो हज़ार लोग आते थे रोज़ के प्रति पर डे के, तो हम लोग क्या किए ना, व्हाट्सअप ग्रुप को हम लोगों ने साइड में लिंक कर दिया, व्हाट्सअप ग्रुप बना दिया अपना, है ना, X Y Z WhatsApp group बना दिया।
जी।
और व्हाट्सअप ग्रुप बनाने के बाद वहाँ पे हम लोग साइड को लिंक कर दिया, आर्टिकल का अंदर डाल दिए हम लोग, फुटर बार में डाल दिए, अपर में डाल दिए, है ना।
तो वहां से व्हाट्सएप ग्रुप में लोगों को आप कलेक्ट कर रहे थे।
हाँ, तो लोग आते थे, अगर कोई भी इंटरेस्ट चीज़ था उस इंटरेस्ट के हिसाब से लोग आते थे, क्लिक करते थे, पढ़ते थे। दस लोगों में से एक लोग व्हाट्सएप ग्रुप में ज्वाइन होते थे।
ओके।
ऐसे करते करते हमने हज़ार, दो हज़ार, तीन हज़ार, यहाँ तक कि दस हज़ार ग्रुप में ऐड कर लिया।
दस हजार
हाँ, दस हज़ार लोगों को ग्रुप में ऐड कर लिया, वो नहीं, व्हाट्सएप ग्रुप में।
टेलीग्राम ग्रुप में, व्हाट्सएप ग्रुप में इतने लोग ऐड होते हैं?
जी जी, नहीं नहीं, एक बार में एक हज़ार होते हैं, अलग अलग ग्रुप बना के।
अच्छा, अलग अलग ग्रुप बना के आपने दस ग्रुप बना लिए, दस हजार लोगों को इकट्ठा कर लिया।
जी हाँ, दस हज़ार ऐड कर लिया। तो वहाँ पे क्या हो गया कि हम लोग का ना थोड़ा सा traffic सोर्स बन गया, है ना।
मतलब जो भी नया आर्टिकल बनाते थे आप उसमें भेज देते थे ग्रुप में।
हाँ हाँ, जैसे हम लोग आर्टिकल बनाते थे, पब्लिश करते थे, इंडेक्स होता था, तुरंत उसको लेके व्हाट्सएप ग्रुप में शेयर कर देते थे।
और कितने टाइम में दस हजार लोगों को इकट्ठा किया था आपने?
लगभग महीने दो महीने लग गए थे।
हम्म।
फिर जैसे जैसे हम लोग टेलीग्राम यूज किए, टेलीग्राम में भी हमारे अभी है, हालांकि दो हज़ार लोग हैं टेलीग्राम में, है ना, व्हाट्सएप ग्रुप में भी हैं उतने पंद्रह पंद्रह बीस हज़ार लोग हैं।
अच्छा।
और फिर ऐसे करते करते हम लोगों ने फिर मुझे नोटिफिकेशन यूज किया, मतलब
हम्म। तो मैंने एक वीडियो में बताया भी था कि पुश नोटिफिकेशन यूज़ करिए।
हाँ हाँ, आपने बताया था, है ना। तो व्हाट्सएप ग्रुप, टेलीग्राम ग्रुप हो गया था। फिर नोटिफिकेशन का हम लोग सोचा, तो मैंने नोटिफिकेशन मैंने पहले तो यूज़ करता था वन सिग्नल, लेकिन बहुत ज़्यादा महंगा पड़ता है वो। आ, मेरा दस हज़ार हो गए थे और होने के बाद हाँ, शुरुआती फ्री होते हैं।
वन सिग्नल में शुरुआती फ्री होते हैं।
दस हज़ार हो गए थे और उसके आगे मेरे होने वाले थे, तो दस हज़ार ऐसे कैसे होने लगे। और जैसे ही दस हज़ार हुए मेरे उसमें और व्हाट्सअप ग्रुप थे, जैसे आर्टिकल डालता था मैं भेजता था, पंद्रह बीस तीस चालीस यूजर्स एक पोस्ट पे लाइव होते थे, वैसे ही डिस्कवर में वो पोस्ट चला जाता था।
अच्छा।
और मैंने ये प्रैक्टिकली किया भी है, जो पोस्ट को नहीं भेजा हूँ वो पोस्ट डिस्कवर में नहीं गया है, और ये आज भी होता है।
अच्छा, जो मतलब आपने ग्रुप में भेजा या फिर जो एक्सटर्नल सोर्सेज से traffic भेजा वो डिस्कवर में चला जाता था।
हम्म। हाँ, वो डिस्कवर में चला जाता है, और जो नहीं भेजता हूँ ना वो नहीं जाता है।
बहुत सही। ये प्रोसेस कितने टाइम से कर रहे हैं आप?
ये प्रोसेस लगभग तीन चार महीने से कर रहा हूँ। और मैंने अभी हाल ही में बीस पंद्रह दिन पहले मैंने इस चीज़ को मैं सोचा कि चलो ऐसा भी हो सकता है कि शायद ये नहीं हो, तो मैंने कुछ आर्टिकल को डिस्कवर मतलब नहीं भेजा, नोटिफिकेशन नहीं भेजा, ना मैंने traffic भेजा। और फिर मैंने अगले दिन उसको चेक किया तो मेरा डिस्कवर में नहीं था।
नहीं जा रहा था।
हाँ, फिर उसके अगले दिन मैंने उसी हाँ, फिर मैंने अगले दिन उसी पोस्ट को आ, जो क्लिक बेट है, जो टाइटल चल रही है डिस्कवर में, फिर उस पर मैंने बनाया आर्टिकल, फिर मैंने भेजा, तो फिर मुझे अगले दिन आ, मतलब उसी समय 10-15 मिनट में डिस्कवर में देखने को मिल गया।
मतलब आपने एक्सपेरिमेंट करके देखा है। तो अभी जैसे प्रवीण भाई आपने बोला कि पहले आप व्हाट्सएप और टेलीग्राम यूज़ करते थे, तो अभी जो पुश नोटिफिकेशन आप यूज़ कर रहे हो, कौन सा टूल यूज़ कर रहे हो आप?
अब पहले मैं जो यूज़ करता था, मैं बताया था फ्री में यूज़ करता था, जिससे कि वेब पुशर हो गया, वन सिग्नल हो गया।
तो फ्री वाले कितने समय तक फ्री रहते हैं?
वेब पुशर में दस हज़ार तक और वन सिग्नल में भी दस हज़ार। दस हज़ार होने के बाद आपसे बहुत ज़बरदस्त पैसा लेते हैं, अगर आप पैसा नहीं देंगे तो आपका नोटिफिकेशन गया।
तो अभी कौन सा टूल यूज़ करते हैं और कितने यूजर्स उस पर हो गए?
अभी मैं LaraPush यूज़ करता हूँ, है ना, और उसमें मेरे को लगभग चार साढ़े चार लाख होने वाले हैं।
एक बार दिखाइए कितने यूजर्स हैं और कितने टाइम से यूज़ कर रहे हैं इसको?
हाँ, मैं एक बार आपको दिखाता हूँ। इसको मैं दो तीन महीने से यूज़ कर रहा हूँ, क्योंकि जब मुझे फ़ायदा नज़र आया ना, मुझे फ़ायदा नज़र आया कि मुझे फ्री टूल्स को तो मैं यूज़ करूँगा, लेकिन उससे मुझे फ़ायदा नहीं आ रहा था।
और अच्छा, ये पेड टूल है, तो कितने का पड़ा था आपको?
ये पे, पेड टूल है जी। ये लगभग मुझे पड़ा था शायद पैंसठ हज़ार का पड़ा था, साठ पैंसठ हज़ार का।
पैंसठ हज़ार का टूल है ये।
जी जी। उस समय क्या होता था मुझे पता नहीं था प्रोमो कोड के बारे में कि कुछ डिस्काउंट मिल जाता है किसी के लिंक से लिंक से क्लिक करने पे।
तो मतलब इतना महंगा टूल आपने खरीद लिया।
हाँ, एकदम खरीद लिया, क्योंकि इससे फ़ायदा तो है ना, बहुत ज़्यादा फ़ायदा है इसका। उतना लगाया हूँ उससे ज़्यादा निकल चुका है उसी महीने में।
अच्छा, एक बार दिखाइए कितने यूजर्स अभी आपने इकट्ठा कर लिए हैं।
हाँ। हाँ, मैं एक बार LaraPush को खोलता हूँ। ये देखिए, लगभग चार लाख पच्चीस हज़ार।
दिखाइए भाई इधर। तो दोस्तों अभी आप देख सकते हैं कि सिर्फ आज ये 7,800 लोग आज सिर्फ लोग आए हैं।
हाँ, आए हैं।
बाप रे बाप। और ऑल टाइम हो गया चार लाख पच्चीस हज़ार। और कितने टाइम से ये है?
ये लगभग ज़्यादा नहीं, दो तीन महीने, तीन महीने हुए।
ये दो तीन महीने में साढ़े चार लाख लोग आ गए।
जी जी, तीन महीने।
तो अगर जैसे साढ़े चार लोगों को नोटिफिकेशन भेजते हैं अगर, तो कितने लोग लाइव आ जाते हैं तुरंत?
जी जी। हाँ, साढ़े चार लाख के अंदर ये होता है ना कि आपका मतलब आप कोई भी पोस्ट एक बार भेजते हैं तो उसमें से साढ़े चार लाख लोग के पास तो जाएगा ही जाएगा, लेकिन इसमें क्या होता है ना, कोई कोई लोग इरिटेट हो जाते हैं, मतलब अलग अलग कंटेंट का अलग अलग यूजर्स होते हैं, है ना, अलग अलग कीवर्ड के। तो जैसे हम लोगों ने कुछ और कीवर्ड डाला तो उस कीवर्ड के यूजर नहीं होते तो वो हट जाते हैं, मतलब ब्लॉक कर देते हैं।
अच्छा,
तो वहाँ पे आपका अगर हाँ चले जाते हैं, जैसे व्हाट्सअप ग्रुप होता है, लेकिन यहाँ पे व्हाट्सअप ग्रुप से कम ही होता है।
हाँ, मतलब कुछ लोग आते हैं तो कुछ लोग चले भी जाते हैं।
तो ये जैसे मैंने एक आर्टिकल पब्लिश करता हूँ, उसको यहाँ पे लाके भेजता हूँ नोटिफिकेशन, तो वहाँ पे मुझे लगभग आराम से पंद्रह बीस पचास साठ सौ दो सौ रियल टाइम चलने लगता है उसी पोस्ट पे स्टार्टिंग में, यानी पंद्रह बीस तीस मिनट तक चलता ही रहता है।
ओके। और जैसे आपने नोटिफिकेशन भेज के traffic ले लिया तो कितने टाइम के बाद डिस्कवर में चला जाता है?
वो जब इंडेक्स हुआ, आपने नोटिफिकेशन भेजा और उसके बाद आपको डिस्कवर में मिलेगा।
अच्छा,
कहीं ना कहीं ना किसी ना किसी फ़ोन में जो इंटरेस्ट रहेगा, जो उस आर्टिकल से इंटरेस्ट रखता, रखता होगा, उसके फ़ोन में दिख जाएगा।
हम्म, ओके। और क्या फ़ायदा है इस टूल का यूज़ करने का?
इस, इसका फ़ायदा ही फ़ायदा है, मतलब आ, अगर आप यूज करते हैं आपका traffic तो कैद हो ही रहा है, है ना, और इस नोटिफिकेशन से आप किसी मतलब कोई आपका नोटिफिकेशन गलत यूज नहीं कर पाएगा। बहुत सारी कंपनियां जो फ्री वाली होती हैं वो इसका गलत यूज करती हैं, जैसे कि वो हाँ, जैसे कि मान लीजिए ग्लैमिंग और स्पॉन्सर स्पॉन्सर टाइप का नोटिफिकेशन वो लोग अपने थ्रू भेजते हैं, मत हाँ, और, और हाँ, किसी और कंपनी के स्पॉन्सर के नोटिफिकेशन भेजने के लिए यूज करते हैं और वहाँ से वो रेवेन्यू जनरेट करते हैं और उसी रेवेन्यू में से आपको कुछ परसेंट दे देते हैं ताकि वो यूजर्स खुश रहे, लेकिन उस यूजर को पता नहीं रहता कि उसका जो नोटिफिकेशन है मिस यूज किया जा रहा है कंपनी के थ्रू, है ना, ये होता है।
हम्म, गलत यूज जैसे वो लोग आपके आपके यूजर्स का इस्तेमाल करते हैं किसी और नोटिफिकेशन को भेजने के लिए। अच्छा, हम्म।
लेकिन ये LaraPush क्या है, ये सेल्फ होस्टेड है, तो ये आपके पास रहता है। ये नोट कंपनी वाले भी नहीं देख पाएंगे कि आपका नोटिफिकेशन कितना हुआ है और आपके नोटिफिकेशन में क्या क्या एक्टिविटी हो रही है।
ओके।
ये आपका खुद का है, खुद के सर्वर पर रहता है, खुद के वेबसाइट पे ये स्टोर रहता है, तो आपको इससे कुछ लेना देना नहीं है कंपनी के।
तो अब जैसे ये टूल आपने लिया है तो आप चाहे जितनी वेबसाइट इस पे लगा सकते हैं।
हाँ, ये इस टूल्स में मैं चाहूँ जितनी वेबसाइटें लगा सकता हूँ और नहीं भी लगाऊंगा ना, मेरे पास जितनी भी वेबसाइटें होंगी मैं चाहूँगा तो उससे ही पैसा कमा सकता हूँ।
कैसे?
इस जैसे कि मैंने कोई और नया blog बनाया है ना, कोई और मेरी वेबसाइट है, उसका blog का लिंक ले आके और यहाँ पे मैं इसको नोटिफिकेशन हाँ भेज दूंगा, वहाँ पे इंस्टेंट traffic मिलेगा तो वो भी डिस्कवर में जाता है और उससे भी चार डॉलर पाँच डॉलर कमाई होती है।
इसके थ्रू नोटिफिकेशन भेज देंगे। अच्छा।
अगर मेरे पास ऑर्गेनिक traffic डिस्कवर का traffic नहीं भी है ना, तभी मुझे पाँच दस हज़ार डॉलर आराम से इजीली ये नोटिफिकेशन बना कर दे सकता है। तो पैसा वसूल काम है इसका।
अरे वाह, ये तो आइडिया सही दिया यार भाई आपने।
हाँ, लेकिन इसमें जैसे कि इसमें एक और फ़ायदा है, है ना, जैसे कि आपकी साइट पेनलाइज हो गई है, स्पैम में फंस गया है और उस पर ना traffic आ रहा है ना अर्निंग हो रहा है और एडसेंस आपका, हाँ एडसेंस आपका है और उससे आप सोच रहे हैं कि करे क्या, ना गूगल में जा रहा है ना डिस्कवर में जा रहा है ना traffic आ रहा है, तो उसका फ़ायदा आप इससे उठा सकते हैं, है ना।
हाँ, यहाँ पे ये काम आ सकता है।
आप अपनी traffic को इसको traffic को इस, उस पर भेज सकते हैं। जैसे कि उस पर आर्टिकल डलवाइए और आर्टिकल डलवाने के बाद इस पे से आप नोटिफिकेशन जाके उसको नोटिफिकेशन भेजेंगे तो वो यूजर्स जो आपके मेन यूजर्स हैं, ये यूजर्स आपके उस वेबसाइट पर जाएंगे, पढ़ेंगे और पढ़ने के बाद उस पर पढ़ेंगे, क्लिक करेंगे तो ये इंस्टेंट बूस्ट मिलेगा, तो वो स्पैम से बाहर आने का भी चांस बन जाता है और उससे अर्निंग भी आपको होने लगता है। ये फ़ायदा है इसका। फ़ायदा मतलब बोले तो ना तो हर जगह है, अगर यूज़ करना चाहेंगे तो हर जगह सोशल मीडिया।
मतलब कहने का मतलब कि जैसे मैं जो समझ पा रहा हूँ कि जैसे मान लो हमारा कोई एग्जिस्टिंग blog है जिसपे हमारा अर्निंग चल रहा था और वो किसी वजह से वो पेनलाइज हो गया या फिर बंद हो गया, वहाँ से हमारा traffic आना बंद हो गया, तो हम क्या कर सकते हैं कि दूसरे नए साइट को बना के उस साइट पे हम उस साइट के आर्टिकल को नोटिफिकेशन के थ्रू, जैसे जो आपके पास साढ़े चार लाख लोग हैं तो इनको हम नोटिफिकेशन भेज सकते हैं उस पर traffic लाने के लिए, राइट?
जी जी। जी जी। जी जी, उस पर traffic लाना है। जी जी, वो डिस्कवर में जाना शुरू हो जाएगा और डिस्कवर में नहीं भी जाएगा, पेनलाइज है, अगर नहीं भी जाएगा तो उससे कमाई आपका होने लगेगा पाँच दस
और फिर वो डिस्कवर में जाना शुरू हो जाएगा। तो तो ये जो LaraPush में आपने इन्वेस्ट किया है तो आपके लिए वर्थ it है।
एकदम पैसा पूरा वसूल है। LaraPush में जो भी मैंने पैसा लगाए हैं ना, वो मुझे एक ही महीने में रिटर्न आ गए थे एडसेंस के थ्रू, है ना।
हम्म।
तो उसमें पैसे मैंने लगा दिए, मैंने पैसे कमाए थे और मेरे traffic आ रहे थे काफ़ी ज़्यादा।
मतलब ये मुझे लग रहा है उन लोगों के लिए काम आएगा जिनका डेली मतलब थोड़ा बहुत traffic आना शुरू हो गया है, उस traffic को कैद करने के लिए आपको नोटिफिकेशन टूल लगाना पड़ेगा।
हाँ, दस हज़ार पंद्रह हज़ार। जी जी जी।
तो अब जैसे मान लीजिए जो आपने फ्री वाला भी यूज किया है, जो वन सिग्नल है या फिर वेब पुशर है, और आप ये यूज कर रहे हो, तो डिफरेंस आपको क्या लगा?
हम्म। डिफरेंस इसमें बहुत है, है ना। उन समय में ना लिमिट लिमिट रहता है, आप बस ए, इतने यूजर्स को भेज सकते हैं या आप बस इस चीज़ों को भेज सकते हैं, बार बार नहीं भेज सकते हैं, है ना। लेकिन इसमें आप अनलिमिटेड है, मतलब आप कुछ भी कर सकते हैं, मैनुअली आप कुछ भी कर सकते हैं। जैसे कि कहने का मतलब कि इसमें जो नोटिफिकेशन ऐड करने का सिस्टम है ना, वो एक ही क्लिक में है। आपके कोई बंदा विजिट करता है तो एक ही क्लिक में नोटिफिकेशन में कैद हो जाएगा, उसको पता भी नहीं चलेगा। अगर एम पी यूजर्स हैं, अगर आपकी साइड एम पी इंस्टॉलेशन है, एम पी इंस्टॉल है, तो एम पी यूजर्स अगर डायरेक्ट आते हैं डिस्कवर से या कहीं से गूगल से, तो वो ऑटोमेटिक आएंगे और ऑटोमेटिक अलाउ हो जाएंगे, है ना।
हम्म। अच्छा,
वो अलाउ हो जाएंगे, वो कैद हो जाएंगे, उनको पता भी नहीं चलेगा कि हमने नोटिफिकेशन में, मतलब हमने, हाँ, कुकीज़ में सेव हो गए हैं।
वो अपने आप हो जाएगा, या फिर एक यस तो करना पड़ेगा ना?
यस तो करना पड़ेगा, किसी किसी ब्राउज़र के हिसाब से होता है, कोई कोई ब्राउज़र में ना यस नहीं भी करना पड़ता, ऊपर अलाउ हो जाता है।
अच्छा,
हाँ, कभी कभी आप देखेंगे ब्राउज़र में,
और जो फ्री वाला यूज़ करते थे उसमें नहीं होता था,
उसमें नहीं, उसमें आपको कुछ पूछता है, फिर यस करना होता है, फिर अलाउ करना होता है।
फिर अलग अलग टैब में ओपन होता है वो।
हाँ, डबल ट्रिपल स्टेप, हाँ डबल ट्रिपल स्टेप होता है, लेकिन इसमें वन स्टेप में ही आपका अलाउ हो जाता है, तो ये काफ़ी यूज है।
ठीक है।
एम पी में और फास्ट आपका नोटिफिकेशन कैद होते हैं, और नॉन एम पी में थोड़ा सा टाइम लगता है।
तो जैसे आपने बताया था कि पहले जब यूज़ करते थे तो कितने यूज़र हुए थे? दस हज़ार तक।
पहले मैं यूज़ करता था तो वो traffic उतना ही था, लेकिन यूज हुए थे एक दो महीने के अंदर, दो महीने के अंदर अंदर तीस तीस पैंतीस हज़ार यूज हुए थे।
हाँ, तीस पैंतीस हज़ार लोग आए थे,
हाँ हाँ, और इसमें एक महीने के अंदर अंदर डेढ़ दो लाख यूज हो गए थे, इतना डिफरेंस था।
इतना डिफरेंस।
तो इसीलिए मैंने इसमें पैसे लगाए और इसका मैंने यूज़ किया और काफ़ी फ़ायदा फ़ायदा नज़र आ रहा है। और एक बात और है इसमें, इसमें आप अदर अगर फ्री भी यूज करते हैं तो उसमें क्या होता है, जब भी आप नोटिफिकेशन भेजेंगे ना तो बहुत जाता भी है और डिलीवरी भी नहीं होता है। मतलब आप दस हज़ार लोग हैं, दस हज़ार लोग के पास नहीं जाएगा, वहाँ पे आपको दिखाया जाएगा, लेकिन वहाँ पे दो सौ, तीन सौ, पाँच सौ, हज़ार लोग के पास डिलीवर होकर छोड़ दिया जाएगा और उसका मिस यूज करके आप लोग अपना कमाएंगे।
हम्म
लेकिन इसमें क्या है, आपका पूरा डैशबोर्ड में रहेगा, आप जैसे ही नोटिफिकेशन भेजेंगे तो आपके पास तुरंत तुरंत सभी यूजर के पास चला जाएगा।
हम्म एक जरा दिखाइए कैसे आप नोटिफिकेशन भेजते हैं।
हाँ, जैसे कि दोस्तों यहाँ पे मैंने जैसे क्रिएट न्यू कैंपेन किया तो यहाँ पे एक टैब खुला और यहाँ पे आपको लिख रहा है कि enter URL the fetch content, है ना। जैसे ही आप किसी भी पोस्ट का यूआरएल यहाँ पे डालेंगे और फेच कंटेंट करेंगे तो यहाँ पे ऑटोमेटिक टाइटल, थंबनेल और सारा कुछ ऑटोमेटिक आ जाएगा।
अच्छा, एक काम करिए, मेरे ही उसका करके दिखाइए जरा, मेरे ही blog का।
अच्छा
भेजिएगा मत, मन करे तो भेज भी दीजिए।
अच्छा ठीक है।
अच्छा, हम वीडियो वगैरह का भी नोटिफिकेशन भेज सकते हैं।
हाँ, वीडियो का भी नोटिफिकेशन भेज सकते हैं
मतलब मेरा यूट्यूब वीडियो है, मैं चाहता हूँ जैसे ये चार लाख यूजर्स मेरे मान लो हो गए और मेरे को भेजना है इस वीडियो का नोटिफिकेशन, मैं डायरेक्ट वीडियो का नोटिफिकेशन भेज दूँ।
जी। डायरेक्ट जी, यूट्यूब का वीडियो जो या टेलीग्राम लिंक हो या व्हाट्सएप में ज्वाइनिंग करवाना हो, आप इससे बहुत सारा फ़ायदा उठा सकते हैं।
अरे बहुत कमाल का टूल है यार।
बहुत कमाल का टूल्स है, लेकिन ये थोड़ा सा महंगा है और मेरे लेने, मैं जब लेने गया था तो मुझे कुछ उसमें ज़्यादा डिस्काउंट नहीं था। शायद आपको डिस्काउंट, आपसे अगर कोई भी लेगा तो डिस्काउंट मिल सकता है।
तो मैं गाइस मैं बता दूं, जब प्रवीण भाई से जब मैं मिला था, जब प्रवीण भाई ने ये सारी चीज़ें बताई थी, तो फिर मैंने भी मेरे लिए एक टूल मंगाया है और उसका मैंने अफिलिएट साइन अप भी किया। तो अगर आप हमारे लिंक से अगर आप ये परचेस करते हो तो आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिलेगा। इनका अभी जैसे हम देख पाएंगे यहाँ पे दो इसके दो प्लान्स हैं, एक स्टार्टअप प्लान है, एक प्रो प्लान है। तो प्रो प्लान यूज़ करने के ज़्यादा फ़ायदे हैं, उसमें ए एम पी वाले सारे फीचर्स हैं और आप अनलिमिटेड लोगों को नोटिफिकेशन मिल सकते हो। बहुत सारी चीज़ें यहाँ पे आप देख सकते हो। प्लान का जो आ, यहाँ पे डिटेल दिया हुआ है कि कौन सा प्लान यूज़ करेंगे तो क्या क्या फीचर्स आपको मिलेंगे। तो जिनका बजट कम है वो साढ़े चार सौ डॉलर वाले के साथ जा सकते हैं। अब हालांकि जैसे प्रवीण भाई बोल रहे हैं कि महंगा है, मुझे भी फर्स्ट टाइम जब मैं देखा था तो मुझे कॉस्टली लगा था, बट जब मैंने कंपेयर किया था दूसरे जो जैसे वन सिग्नल है या फिर वेब पुशर है, इन लोगों से जब कंपेयर किया था तो यही सस्ता लगा था। आप जैसे यहाँ भी देख सकते हो वन सिग्नल है, नोटिक्स है, तो इन लोगों का हज़ार हज़ार डॉलर महीने का इनका वो आता है, लाइक फीस आता है अगर वन मिलियन यूजर को हमें भेजना है तो। यहाँ पे देखोगे साढ़े चार सौ में पूरा लाइफ टाइम है, साढ़े चार सौ डॉलर जो ऑलमोस्ट आपके हो जाते हैं, अगर हम कन्वर्ट करें तो सैंतीस हज़ार रुपये के आसपास होंगे। और जो प्रो प्लान है साढ़े सात सौ डॉलर वाला है वो लगभग सिक्सटी सिक्स थाउजेंड का हो जाएगा। अगर आप मेरे लिंक से परचेस करोगे तो आपको इंस्टेंटली डिस्काउंट भी मिल जाएगा। कितना डिस्काउंट मिल जाएगा मैं आपको बताता हूँ। जो स्टार्टअप प्लान है उसमें आपको तीन हज़ार छः सौ नब्बे रुपये की बचत हो जाएगी, और जो प्रो प्लान है उसमें आपको छः हज़ार एक सौ पचास रुपये का इंस्टेंटली डिस्काउंट हो जाएगा। कूपन कोड आप यूज़ कर लेना सतीश के, और नीचे लिंक से ही करना ताकि मेरे को भी बेनिफिट हो जाए और आपको तो बेनिफिट हो ही रहा है। तो प्रवीण भाई जरा बताओ कि नोटिफिकेशन कैसे सेंड करेंगे हम किसी आर्टिकल पे।
हाँ जैसे कि हमने सतीश कुशवाहा डॉट कॉम पे आया है ना, और यहाँ पे मैंने यूआरएल को कॉपी किया और जस्ट मैंने LaraPush में आया और ये यहाँ पे फैच कंटेंट पे हमने इस यूआरएल को पेस्ट कर दिया एंड हमने फैच कंटेंट पे क्लिक कर दिया। तो यहाँ पे यहाँ पे देखिए, जैसे कि यहाँ पे आप लोग जैसे ही करेंगे तो यहाँ पे थंबनेल, टाइटल और डिस्क्रिप्शन सब कुछ ऑटोमेटिक उठाएगा।
अच्छा।
यहाँ पे आपको कुछ करना नहीं रहेगा, डालना नहीं रहेगा। और यहाँ पे आपको country, state, device, operation, operating system और ब्राउजर, ये सारा कुछ आप लोग मैनुअली वर्क मैनुअली कर सकते हैं। आपको जैसे चाहिए, जहाँ चाहिए, जिस स्टेट में चाहिए उस स्टेट में आप लोग भेज सकते हैं।
अच्छा, मतलब स्टेट वाइज भी नोटिफिकेशन भेज सकते हैं।
हाँ, आप जैसे डिवाइस डिवाइस में भी भेज सकते हैं। आपको अगर मोबाइल में ही भेजना है तो मोबाइल में ही भेज सकते हैं।
ओके,
आप अगर लैपटॉप में भेजना चाहते हैं तो लैपटॉप में ही भेज सकते हैं। आप अगर बिहार में ही भेजना चाहते हैं तो बिहार में ही भेज सकते हैं।
स्टेट वाइज से आ, किस तरह के आर्टिकल्स ज़्यादा वर्क करेंगे जो स्टेट वाइज भेजें?
आ, जैसे कि एग्जाम हो गया, एजुकेशन वाले लोग होते हैं ना, तो वो सब आर्टिकल बहुत ही ज़्यादा,
हाँ, या फिर पर्टिकुलर किसी स्टेट का कोई योजना आ गया, सरकारी योजना वाले लोग ज़्यादा यूज़ करते हैं सब।
हाँ योजना, हाँ ज़्यादा यूज़ करेंगे।
हाँ,
जो मान लीजिए कोई आ, जो जिस राज्य में ज़्यादा चीज़ें ट्रेंड हो गई, वहाँ का वो पोस्ट वहाँ पे वो वायरल हो जाएगा।
वहाँ का पोस्ट बना के स्पेशली उनको नोटिफिकेशन भेज दिया।
हाँ, उनको नोटिफिकेशन भेजेंगे, वो वहाँ पे क्लिक करेंगे, क्योंकि उनको ये पता रहता है कि हमारे यहाँ ये चल रहा है, हमको ये कंटेंट आया है, तो हमको ये ज़रूर क्लिक करके उसमें से देखेंगे ही देखेंगे।
ओके, तो ये सारे फीचर्स इसमें हैं।
हाँ, सारे फीचर्स हैं। तो यहाँ पे जैसे ही क्लिक कर देंगे और क्लिक करने के बाद और यहाँ पे आप जो भी डोमेन रहेगा, जिस डोमेन को आप, जिस डोमेन में आपका ज़्यादा सब्सक्राइबर हैं उस डोमेन को सेलेक्ट करेंगे और सेलेक्ट करने के बाद यहाँ पे और सेंड नोटिफिकेशन पे क्लिक कर देंगे तो यूजर्स वहाँ पे पहुँच जाएंगे।
और इंस्टेंटली नोटिफिकेशन चला जाएगा सबको।
हाँ, स्टैंडिंग नोटिफिकेशन चला जाएगा।
क्या बात है। और जैसे थंबनेल हमने शुरुआत में जैसे बोला था थंबनेल और टाइटल, तो अगर थंबनेल टाइटल अच्छा रहा तो हमारा डिस्कवर में भी चांसेस बढ़ जाते हैं वायरल होने के।
जी हाँ जी, तो मैं आपको, हाँ मैं आपको दिखाऊंगा थंबनेल में कैसे बनाता हूँ।
तो आप किस तरह से थंबनेल बनाते हो?
हाँ, मैं थंबनेल बी फंकी से बनाता हूँ। बी फंकी एक,
ये फ्री टूल है,
हाँ फ्री टूल है, एक वेबसाइट है जिसके थ्रू मैं बनाता हूँ। आप लोग कैनवा से भी बना सकते हैं।
ये कैनवा जैसा है। हाँ?
हाँ, कैनवा जैसा है। तो यहाँ पे आप लोग देखिए, जैसे मैंने बी फंकी यूज़ किया, आ, मतलब खोला, और जैसे ही मैंने क्रिएट डिज़ाइन पे क्लिक किया तो यहाँ पे एक डिज़ाइन आ गया। जैसे आप शो कर रहे हैं, एक फ़ोटो मैंने लिया है, फ़ोटो का साइज़ है आपका लगभग
हाँ साइज़ बता दीजिए, साइज़ क्या होना चाहिए थंबनेल का?
फ़ोटो का साइज़ जो डिस्क्रिप्शन जो डिस्कवर होता है ना उसमें अलग अलग साइज़ का जाता है। तो वहाँ पे क्या होता है ना, डिस्कवर ऑटोमेटिक अपना साइज़ फिक्स कर लेता है। तो मान लीजिए आप अगर डिस्कवर के साइज़ से बनाते हैं ना, तो वहाँ पे जो आपका आर्टिकल दिखता है, जो थंबनेल दिखता है, वो प्रॉपर दिखता है।
हम्म।
जैसे कि आपका कट वट नहीं होगा कहीं, कहीं टाइटल आपका इधर क्या मैं आ, मैं जो लेता हूँ एक हज़ार चौबीस गुणे छः सौ तिरासी लेता हूँ, ये लेता हूँ।
आप कितना लेते हो साइज़? ओके।
जैसे कि आप लोग स्क्रीन पर देख सकते हैं, यहाँ पे मैंने एक सोने का लिया और यहाँ पे मैंने कुछ टाइटल डाल दिया, अरे बाप रे सोना हुआ सस्ता, है ना, और जल्दी देखे वरना बहुत पछताएंगे। तो यहाँ पे, यहाँ पे क्या हो गया, क्लिक बेट हो गया।
तो ए ए मतलब टाइटल इस पे लिख देते हैं, टेक्स्ट भी लिख देते हैं।
हाँ हाँ, जैसे कि यहाँ पे अरे बाप रे सोना हुआ सस्ता, कितना सोना सस्ता हुआ, लोग क्लिक करके जरूर देखेंगे, जो सोने वाला लवर होंगे।
अच्छा, इतना अपीलिंग चल सकता है।
हाँ, इतना अपीलिंग चल सकता है जितना आप बना सकते हैं। अभी तो ये बहुत नॉर्मल बनाया हूँ, जितना आप बना सकते हैं उतना वो चल सकता है।
Google Discover का जो पॉलिसी है, मैंने ये पढ़ा है कि अगर आप स्पैम करते हो, लाइक गलत तरीके से आप चीज़ों को क्लिक करवाने के लिए चीज़ें करते हो, तो अगर गूगल की नज़र पड़ी तो फिर आपको पेनलाइज कर सकता है।
जी। जी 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 जी। तो फिर ज़रूरत क्या है दस हज़ार रुपये, दस हज़ार लिखने का, तो पूरा सही लिखिए फिर।
सही लिखिए, मतलब अपीलिंग बनाइए, एकदम क्लिक बेट मत करिए।
हाँ, अरे हाँ, अपने रिस्क के हिसाब से काम करिए ना। जैसे मैं, मेरे को कितना लग रहा है कि हमें इतना सही है, इतना हमारा सही चल जाएगा। जैसे मैंने लिखा कि अरे बाप रे सोना हुआ सस्ता, तो ये नॉर्मल है, इसमें कोई क्लिक बेट नहीं हुआ, उतना उतना ही चलेगा।
हम्म।
और आप एकदम दस हज़ार करके दस हज़ार टाइटल डाल के अंदर कंटेंट कुछ और डालेंगे तो ये तो आप गलत कर रहे हैं।
हम्म।
आपका traffic तो आ जाएगा लेकिन कुछ समय के लिए रहेगा।
सही बात। तो आप इस तरीके से थंबनेल बनाते हैं।
हाँ।
आपको इस टूल के बारे में कैसे पता चला था, LaraPush के बारे में?
हाँ, LaraPush के बारे में हमें ना, जैसे कि हमने बहुत सारी न्यूज़ वेबसाइटों को देखा था, blog पे मैंने देखा था कि बड़ा LaraPush यूज कर रहे हैं, M P N R C चल के करके चलता था।
जैसे कोई एग्जांपल दीजिए।
लेकिन उस समय जो LaraPush था ना, वो मतलब नॉर्मल रेंज में था। जैसे कहने का मतलब इतना एडवांस लेवल में नहीं था जो इस समय एडवांस लेवल में हुआ है।
अच्छा, अभी फीचर्स बढ़ गए हैं।
हाँ, फीचर्स बहुत ज़्यादा बढ़ गए हैं।
अच्छा, कुछ अगर आपको टेक्निकली कुछ इशू हो रहा है तो आप सपोर्ट मिलता है?
हाँ, जैसे कि आप जैसे परचेज करेंगे, जो प्रोडक्ट लेंगे, तो जो आपको इंस्टॉलेशन करवाएंगे उनसे डायरेक्ट कॉल पे बात होती है।
हम्म। अच्छा, और एक और चीज़, हाँ, जैसे मैंने देखा था जब मैं रिसर्च कर रहा था LaraPush के बारे में, तो इनका एक डेमो प्लान भी है, तो आप लेने से पहले अगर जैसे आपको डेमो देखना है कि भाई कैसे चीज़ें वर्क करती हैं, कैसे साइट पे लगती हैं, तो उसका डेमो भी आप रिक्वेस्ट कर सकते हो।
हाँ तो
उसका भी लिंक मैं नीचे डिस्क्रिप्शन में डालूंगा, तो आप एक बार डेमो देखो फिर जाके खरीदो। और ऐसा नहीं कि यार एक ही बार में आप इतना महंगा टूल ले लो, क्योंकि मैं भी चाहता हूँ कि भाई आप चीज़ें लाइक अगर पैसे डाल रहे हो, इन्वेस्ट कर रहे हो, तो एक बार आपको समझ में आनी चाहिए कि भाई आपके काम का है कि नहीं। और शुरुआत अगर कर रहे हैं, जो लोग एकदम बिगिनर हैं, जिनके साइड में कोई भी traffic नहीं है, तो आप शुरुआत फ्री वाले टूल से कर सकते हो, जैसे वन सिग्नल है, वेब पुशर है। और अगर आप एक मीडियम लेवल का आपका blog चल रहा है, लाइक थोड़ा बहुत traffic आ रहा है, तो जाके आप LaraPush का यूज़ करो एंड फिर इसका यूज़ करो।
हाँ, तो यूजलेस सही रहेगा।
और जिस तरीके से भाई ने बताया कि कैसे डिस्कवर में जाएगा, तो उस टेक्निक से आपके पोस्ट डिस्कवर में जाएंगे तो आपका पैसा भी वसूल हो जाएगा।
हम्म।
और बड़ी बड़ी साइट्स इसका इस्तेमाल करती हैं पुश नोटिफिकेशंस का।
मतलब बहुत यूजफुल होता है, मतलब आप हर प्रकार के कर सकते हैं।
हाँ
बहुत सी कंपनियां खुद के नोटिफिकेशन बनवाई हैं, कुछ कंपनियां थर्ड पार्टी नोटिफिकेशन यूज़ करती हैं।
हम्म।
जैसे बड़े बड़ी कंपनियां हैं वो अपना नोटिफिकेशन बना के रखी हैं। कुछ लोग LaraPush यूज़ करते हैं तो कुछ लोग कुछ और कंपनी को यूज़ कर सकते हैं।
तो अगर आप जाके अगर मेरी भी वेबसाइट चेक करेंगे टेकयुक्ति डॉट कॉम और सतीश कुशवाहा डॉट कॉम, तो इन दोनों साइट्स पे हमने LaraPush लगाया हुआ है। तो अभी हम ट्राई कर रहे हैं। मैं अगर आपको दिखाऊं कि कितने यूजर्स मेरे पास हो गए हैं, तो अभी जैसे मैंने इंस्टॉल किया है, मुझे ज़्यादा दिन तो नहीं हुआ है, एक दो दिन हुआ है।
और
यहाँ पे अभी डेढ़ सौ लोग आ चुके हैं, आ, कैद हो चुके हैं। और प्रवीण भाई ने बोला तो मैंने भी बोला चलो देखते हैं, LaraPush ट्राई करते हैं, और जैसा रिजल्ट आएगा मैं भी आप लोगों को बताऊंगा।
जी जी जी।
बट फिलहाल रिजल्ट जिनका आ चुका है वो सामने खुद बोल रहे हैं।
और इसमें एक बात और बोलूँगा, जैसे LaraPush के क्या है ना, आप लोग काम कर रहे हैं डायरेक्ट, इसमें कई सिस्टम है। जैसे कि अगर आप आर्टिकल डाल रहे हैं तो आप डायरेक्ट वर्डप्रेस से इंटीग्रेट करवा सकते हैं। डायरेक्ट डायरेक्ट वर्डप्रेस से आपने आर्टिकल डाला, ऑटोमेटिक नोटिफिकेशन चला जाएगा, है ना। आप ये कर सकते हैं, वरना आपको ऑटोमेटिक नहीं भेजना है, आप दिन भर में पचास आर्टिकल पब्लिश करते हैं तो वहाँ पे ऑटोमेटिक भेजना ना तो मूर्खता है, कहने का मतलब लोग इरिटेट हो जाएंगे, हटने लगेंगे।
हम्म।
तो वहाँ पे क्या कर सकते हैं आप, हाँ ऑटोमेशन सेट कर सकते हैं आप ना, मिनट मिनट पर लगा सकते हैं, आधा घंटा, एक घंटा, दो घंटा, जिससे कि आपकी traffic बरकरार रहेगा, है ना।
बट इसमें ऑटोमेशन आप सेट कर सकते हैं, इसमें फीचर दिया हुआ है।
डायरेक्ट traffic कम नहीं होगा, आपकी अर्निंग कम नहीं होगी।
तो अगर जैसे मान लो हमने इस टूल को ले लिया, तो अब ऐसा नहीं है कि सिर्फ नोटिफिकेशन के लिए इस्तेमाल करेंगे, और क्या-क्या इसका फायदा आपको नज़र में आ रहा है, आप क्या इससे करने वाले हो फ्यूचर में?
हाँ, इसका इसके इसका फ़ायदा ना मैं देखिए, इसका फ़ायदा क्या मैं क्या कर यूज़ करता हूँ, अगर मैं ऑटोमेट ऑटोमेशन पर सेट कर सकता हूँ इसको। मान लीजिए मैनुअली मैंने काम नहीं किया है ना, मेरा मतलब एक घंटा काम नहीं किया, एक घंटा आर्टिकल नहीं डाला और traffic थोड़ा डाउन हो रहा है, तो मैं इसमें क्या करूँगा ना, ऑटोमेशन लगा दूंगा। जैसे ऑटोमेशन का कहने का मतलब ये है कि मैं इस पर सेट कर दूंगा टाइम कि ऑटोमेटिक जाएगा, टॉप टेन में से जो भी लेटेस्ट पोस्ट होगा उसको उठाएगा और वो ऑटोमेटिक दस मिनट बाद एक पोस्ट भेज देगा, उसमें कुछ नहीं करना करना पड़ेगा।
अच्छा।
ऑटोमेटिक दस नया पोस्ट उठाएगा, उसमें से एक उठाएगा और भेज देगा, उस पर traffic हमारा आने लगेगा। तो ये ऑटोमेशन में भी बहुत बढ़िया काम करता है, है ना।
हम्म।
और ये स्टेट बाय स्टेट टारगेट कर सकते हैं, है ना। इसमें आप शेड्यूल भी सेट कर सकते हैं।
शेड्यूल कर सकते हैं।
जी जी। और इसमें आप वर्डप्रेस के अंदर डायरेक्ट जाके आप सेंड नोटिफिकेशन भी कर सकते हैं मैनुअली एक एक आर्टिकल को फिर से दोबारा।
अच्छा।
और आप मैनुअली, आपको इसको मैनुअली भी आप किसी भी यूआरएल को उठा के,
हाँ, मतलब पीछे कोई आर्टिकल हमारा दब गया, उसको फिर से हम नोटिफिकेशन भेज सकते हैं।
हाँ मतलब फुल फुल्ली तरीके से आप इसको ना हर प्रकार से यूज कर सकते हैं अगर करना चाहेंगे तो।
अब अगर इसको हम यूट्यूब से रिलेट करें, जैसे यूट्यूब में क्या होता है, जैसे हम कोई नया वीडियो पोस्ट करते हैं, अब जैसे आप लोग नोटिफिकेशन देख के इस वीडियो पे क्लिक किए हो, तो अगर कई बार क्या होता है कि नोटिफिकेशन गया कई लोगों को, लेकिन लोगों ने क्लिक नहीं किया।
हम्म।
अब एक ही बार नोटिफिकेशन भेजा जाता है यूट्यूब के तरफ से, अब हम चाहेंगे कि इसी वीडियो को हम फिर से भेजें तो नहीं जा पाएगा।
हाँ। फिर से, अरे हंड्रेड परसेंट जाएगा ये तो।
नहीं नहीं, मतलब यूट्यूब के थ्रू तो नहीं जाएगा, लेकिन अगर LaraPush पे हम क्या करेंगे, अगर LaraPush या कोई भी नोटिफिकेशन यूज कर रहे हैं तो उसके थ्रू हम भेज सकते हैं।
नहीं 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 नहीं। हाँ। जी जी। हाँ, इसके थ्रू भेज सकते हैं। जैसे कि आपने यूट्यूब पे वीडियो बनाया, आपको नोटिफिकेशन यूट्यूब ने भेज दिया है ना, लोगों के पास पहुंच गया, भेजते हैं।
मतलब यूट्यूब एक ही बार भेजता है, लेकिन यहाँ पे आप चाहें जितनी बार भेज सकते हो।
अब यहाँ पे उसी वीडियोज़ को आपके पास, अगर सोचिए आपके पास दस मिलियन नोटिफिकेशन है, है ना, तो आप कितने बड़े अमीर हो जाएंगे दस मिलियन पे, है। आपको अंदाजा भी नहीं है कि आप हर blog से पैसा कमाएंगे बिना कुछ करे, और दस मिलियन करना उतना इतना आसान भी मतलब ईजी भी नहीं है और हार्ड भी नहीं है, आप आराम से कर सकते हैं।
अब जब आपका भाई एक महीने डेढ़ महीने में ही साढ़े चार लाख हो गया,
हाँ हाँ, और दो तीन महीने में मैं एक मिलियन छू दूंगा, मुझे हंड्रेड परसेंट पता है।
स्क्रीनशॉट डालिएगा, लोगों को मोटिवेशन आएगा।
हाँ, मैं हंड्रेड परसेंट एक दो महीने, हाँ, मुझे एक दो महीने में मैं इस पर मतलब कर दूंगा।
और भाई को इंस्टाग्राम पे भी फॉलो कर लेना गाइस,
तो इसमें क्या होगा ना, आपका यूट्यूब पे वीडियोज़ बनाते हैं और आपके पास दस मिलियन का नोटिफिकेशन है, तो आप उससे जाकर अपना वीडियोज़ को भी नोटिफिकेशन भेज सकते हैं मैनुअली। गूगल यूट्यूब तो भेजा ही भेजा है, आप अपने थ्रू भेज सकते हैं अपने यूजर्स को।
वीडियो को भी भेज सकते हैं जी।
हाँ, अपने यूजर्स को, तो वो यूट्यूब वीडियोज़ को भी बूस्ट मिलेगा।
तो हालांकि ये LaraPush थोड़ा सा कॉस्टली तो है, इसको आप ऐसे मत देखो कि बहुत महंगा है, इसको आप एज ए इन्वेस्टमेंट लो, क्योंकि इन्वेस्टमेंट कर रहे हो, इन्वेस्टमेंट का रिटर्न आपको अच्छा ही आएगा अगर आप उसको अच्छे से इस्तेमाल करना सीख गए।
जी,
और जिस तरीके से प्रवीण भाई ने बताया कि कैसे यूज़ करना है नोटिफिकेशंस का या फिर एक्सटर्नल सोर्सेज का, जिसके वजह से आपकी, आपका जो आर्टिकल है डिस्कवर में जाएगा, और डिस्कवर में जितना ज़्यादा जाएगा उतने डॉलर्स आपके बनेंगे।
डॉलर बनेंगे। हाँ
तो डॉलर से ज़्यादा भाई दिखाना चाहेंगे
हाँ, नहीं नहीं, एडसेंस तो मैं पिछले वीडियो में दिखाया था, बहुत ज़्यादा दिक्कत हो गया था ना।
क्या दिक्कत हो गया था?
अरे बहुत मतलब फैमिली प्रॉब्लम, उधार मांग रहे हैं।
लोग उधार मांग रहे हैं,
अब ग्रामीण, अब गांव के में यही होता है ना, गांव में आप हाइड हैं तो आप सही हैं, अगर आपको जान गए लोग कि आप इतना कमा रहे हो तो गांव की गलियों में जाना मुश्किल हो जाएगा।
तो ये सब सोचना था ना चैनल पे आने से पहले।
अरे तो क्या करें, आपका चैनल ही ऐसा है कि मुझे पकड़ के खींच के लेकर चला आया और दिखाना पड़ा फर्स्ट वीडियो में।
हम्म, एक बार थोड़ा दिखा दीजिए।
हाँ, अरे नहीं नहीं, इसके लिए मैं माफ़ी चाहूँगा है ना यूजर्स को।
हम्म।
और मैं इंस्टाग्राम पे हालांकि शॉर्ट डालता रहूँगा, ऐसी बात नहीं है, लेकिन अब थोड़ा सा अर्निंग दिखाना रिस्की हो गया है।
प्रवीण भाई चलिए इतनी सारी बातें हो गई, अब भी जैसे आपका फ्यूचर प्लान क्या है, आप कैसे करने वाले हो?
हाँ, जैसे कि मैं आ, जो नोटिफिकेशन है मेरा, ये तो मेरा रहेगा ही रहेगा, और मैं इससे और काफ़ी साइटें खोलने वाला हूँ और नए नए ब्लॉग्स बनाने वाला हूँ, नहीं बना चुका हूँ, लगभग मैं पाँच छः और वेबसाइटें बना चुका हूँ।
नए नए ब्लॉग्स बनाएंगे भाई, बाकी लोगों के लिए भी छोड़िए थोड़ा।
हाँ, इसमें क्या है, इसमें तो है चल रहा है सबको, सबका है, मतलब यूजर्स बढ़ेंगे तो जाहिर सी बात है बढ़ता रहेगा। लेकिन मैं जो भी किया हूँ मतलब दस महीने आर्टिकल पाँच छः और साइट खोल चुका हूँ, और इसमें क्या है कि मेरे पास traffic है, मेरे पास सोर्सेज हैं, और मैं आराम से इजीली डिस्कवर में, सर्च में, और इस सर्च का भी बहुत बड़ा योगदान है। कहने का मतलब अगर आप किसी भी साइट पे, किसी भी पोस्ट पे ऑटोमेटिक आप traffic भेजते हैं तो वहाँ पे ना गूगल को भी हिंट मिलता है, सर्च इंजन को भी हिंट मिलता है, तो आपका जो आर्टिकल टॉप टेन में है ना, वो टॉप फाइव सेवन में या थ्री में टू में आ जाता है, पोजीशन पे आ जाता है, रैंकिंग भी बढ़ता है, आराम से बढ़ता है रैंकिंग।
अच्छा, रैंकिंग भी बढ़ती है। ओके, ग्रेट ग्रेट।
तो ये भी है। और आपके पास माइक्रो नीचे है, वो भी बहुत फ़ायदा है। माइक्रो नीचे आपका अगर टॉप बीस नंबर पे रैंक है तो आप क्या करें, आपके पास भैया दस मिलियन का traffic है, आप उठाइए वहाँ पे डालिए और उस माइक्रो नीच के कीवर्ड पे मारिए, भेज दीजिए नोटिफिकेशन, टॉप टॉप एक दो में आके बैठ जाएगा।
तो प्रवीण भाई मैं चाहूंगा जैसे आपने जो जो चीज़ें बताई इसको शॉर्ट में बता दें कि क्या क्या स्टेप्स फॉलो करने हैं डिस्कवर में जाने के लिए।
ठीक है, सबसे पहले तो आप एक साइट बनाइए, ठीक है ना। साइट बनाने के बाद आप उसको सबसे पहले कि एक अच्छा सा थीम और उसके बाद से एक पूरा मोबाइल फ्रेंडली बोले तो एकदम मोबाइल फ्रेंडली आप ए एम पी वगैरह इंस्टॉल करके एक बहुत ही फास्ट स्पीड अपनी वेबसाइट को बना लीजिए, है ना।
ए एम पी वगैरह इंस्टॉल कर दिए।
उसको बनाने के बाद आपको सबसे पहले गूगल न्यूज़ को अप्रूवल लेना है, ये भी बहुत ज़्यादा योगदान है इसका।
तो इसका अप्रूवल कैसे लेते हैं?
इसका approval Google dot publisher dot में जाकर आपको अप्लाई करना पड़ेगा, है ना।
तो कितने आर्टिकल वगैरह पब्लिश करेंगे तो होगा?
आप लगभग 20-25 आर्टिकल के बाद ही अप्लाई करिए, है ना।
अच्छा।
और यहाँ पे चीज़ों को देखिए, जो गूगल न्यूज़ फॉलो करता है उस चीज़ों को डालेंगे तो जल्दी अप्रूव होगा। आप अगर उल्टा सीधा कंटेंट डालेंगे तो नहीं मिलेगा।
हम्म।
आप अगर 2-3 कैटेगरी ही अगर पकड़ के डालते हैं तो उतने में ही आपको अप्रूव मिल जाएगा। मुझे हाल ही में भी अप्रूव मिला एक साइड है, तो हाँ नया साइट पे तो आपको मिल जाएगा।
अच्छा, नए साइट पे। ठीक है।
गूगल न्यूज़ हो गया, आपकी एक वेबसाइट हो गई, है ना।
हम्म।
अगर इंडेक्सिंग फास्ट करना है तो आप इंडेक्सिंग फास्ट करने के लिए आप ए पी I use कर सकते हैं। रैंक मैथ का प्रो प्रो रैंक मैथ का अगर यूज़ करेंगे उसमें इंस्टेंट इंडेक्सिंग आपका एक प्लगइन आता है, हाँ पेड प्लगइन, उसको यूज़ करेंगे, गूगल न्यूज़ को यूज करेंगे, प्लस उसमें एक इंस्टेंट इंडेक्सिंग नाम का प्लगइन आता है रैंक मैथ का ही है, उसको यूज़ करके गूगल क्लाउड सर्च कंसोल से, क्लाउड से आप ए पी I generate करके उसको सेट करेंगे तो आपका इंडेक्सिंग उस फास्ट हो जाएगा।
रैंक मैथ का पेड प्लगइन।
उसका प्रोसेस थोड़ा सा बड़ा है, आप वीडियोस बहुत यूट्यूब पर होंगी, आप देख लीजिएगा, है ना।
अच्छा।
तो आप करके आप
कुल मिला के गूगल आपका इंडेक्सिंग फास्ट होना चाहिए।
हाँ इंडेक्सिंग फास्ट होना चाहिए। तो आपकी साइट बन गई, गूगल न्यूज़ अप्रूव हो गया, आपकी इंडेक्सिंग फास्ट हो गया, आपने आर्टिकल पब्लिश किया, इंडेक्स हो गया, ठीक है। तो अब इंडेक्स होने के बाद अब उस पर traffic आए कहाँ से, बात तो सवाल तो ये उठ जाता है कि traffic आए आए कहाँ से।
हम्म।
तो उसके लिए दोस्तों आपको अपने रिलेशन में या अपने ग्रुप में आपको देखना पड़ेगा कि आपको कहाँ से आपको मतलब इंगेज ले आ सकते हैं। तो या आपके पास फेसबुक हो, या आपके पास व्हाट्सएप ग्रुप हो, या टेलीग्राम ग्रुप हो, या आपके पास कोई भी सोर्सेज हो, आपको बस लाना है तो traffic लाना है।
या नोटिफिकेशन वाला हो।
हाँ आपके पास traffic लाना है। थोड़ा सा traffic अगर आ जाता है साइट पे तो आप एक आर्टिकल डालेंगे और traffic आप मंगा लेंगे और सोचेंगे भैया हमारे पास तो डिस्कवर में गया नहीं, तो अब ऐसा तो बिल्कुल नहीं होगा, एक ही आर्टिकल में गूगल घुसा देगा आपको, <laughs> है ना। आपको लगातार आपको एक महीने तक इस पर मेहनत करनी पड़ेगी। आप एक महीने तक मेहनत करेंगे, गूगल देखेगा कि हाँ भाई इस आर्टिकल पब्लिश करता है, इसके ऊपर traffic आ रहा है, भाई बढ़िया रीच बना रहा है, हाँ मतलब चल रहा है, इसका प्रोसेस बढ़िया चल रहा है। तो आप धीरे धीरे करके आपका कीवर्ड्स घुसाएगा, पहले पहले आपका कीवर्ड्स घुसाएगा, फिर आपका आर्टिकल घुसाएगा। कहने का मतलब आपका 10 में से एक कीवर्ड पकड़ेगा, उसको घुसा देगा। तो यही सिंपल सा तरीका है। तो यहाँ पे सबसे वहाँ मोटा मोटी कॉन्सेप्ट ये है कि आपके पोस्ट पे traffic होना चाहिए, बस सिंपल सा तरीका है।
मोटा मोटी कॉन्सेप्ट यही है। हम्म।
traffic है, डायरेक्ट traffic है तो फैच बहुत जल्दी होगा डिस्कवर में।
Great, thank you so much Praveen भाई। उम्मीद है कि ऑडियंस को भी ये पूरा समझ में आ गया होगा कॉन्सेप्ट की डिस्कवर में कैसे हम आर्टिकल को भेजते हैं। और एक और इम्पॉर्टेंट मैं ऐड कर देता हूँ कि टाइटल और थंबनेल को आपको बहुत ध्यान देना है कि टाइटल थंबनेल ऐसा रहे कि लोग पढ़ते ही क्लिक करने का सोचें और मिसलीड नहीं करना है, एकदम ऑथेंटिक ही रखना है, उसको अपीलिंग बनाना है, एकदम से एक क्लिक बैट एकदम नहीं रखना है।
तो इस तरीके से डिस्कवर में जाएगा और मैंने भी अपना काम चालू कर दिया, तो जैसे ही मेरा रिजल्ट आएगा मैं आप लोगों को दिखाऊंगा कि चीज़ें कैसे वर्क कर रही हैं। एंड uh, रही बात LaraPush टूल की, तो आप LaraPush टूल को डिस्काउंटेड रेट में नीचे से खरीद सकते हो। हमारे uh, हमने लिंक दिया, अपना अफिलिएट लिंक है, तो उससे आपको टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, जो प्रवीण भाई को नहीं मिला था क्योंकि
हाँ मुझे नहीं मिला था। और यूजर्स आप लोग आप लोगों को दोस्तों, आप लोगों को बहुत खुशी होगी कि आप लोगों को थोड़ा सा हाँ इंस्टेंट डिस्काउंट मिलेगा।
हाँ, और ये लिमिटेड समय के लिए ही डिस्काउंट है, तो अगर आप देखो नीचे लिंक इसका मिल जाएगा। और प्रवीण भाई का अगर आपने पहला पार्ट नहीं देखा तो आप देख लो, क्योंकि भाई साहब बहुत कम समय में, लाइक पिछले दो तीन सालों में ही blogging में इन्होंने इतना मचा के रखा है कि अब तो गांव वाले इनसे उधार मांगने लग रहे हैं। <laughs> फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। उम्मीद है कि आपको वीडियो पसंद आया। पसंद आया तो लाइक जरूर करें और साथ ही साथ इस वीडियो को शेयर जरूर करें। और इस चैनल पर अगर आप पहली बार आए तो चैनल को सब्सक्राइब किए बिना मत जाना, क्योंकि यहाँ पर ऐसे ही मनी मेकिंग से रिलेटेड हम वीडियोस लेके आते रहते हैं। तो दोस्तों फिलहाल के लिए इस वीडियो में इतना ही। मिलते हैं किसी और धमाकेदार वीडियो में, तब तक के लिए आप जहां भी रहो मचाते रहो।
मचाते रहो।